रामाय राम भद्राय, राम चंद्राय वेद से, स्री राम लला भगवान के, भारत माता के, सर्यू माता के, जै जै सीता राम, राम उत्सो के, आज के इस कारिक्रम के, मुख्य थिते, दुनिया के, सबसे लोक्प्रिय राजनेता, भारत के मान्य प्रधान मंत्री, आदनिया सी नरेंद्र मोधी जे, रास्तिय स्वयम सिवक संके, मान्य सरसंग चालक, सरदे डॉक्टर मोहन भागवाज जी, प्रदेश की मान्य राज्यपाल, सिमती आनन्दी वेन पटेल जी, सिराम जनभुमी तीर्ट छेतर न्यास के ध्यक्स, पूझय महांत नर्टगोपाल दाज्य, सिराम जनभुमी तीर्ट छेतर न्यास के कोसा ध्यक्स, पूझय स्वामी गोविंद देवगिरी जी, महा सचीव सम्मानेशी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संत जन अपने अपने छेत्र के नेत्रुत्त देने वाले सभी पस्तित महानुभाव रामत्सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सबकी ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ इस उसर पर पधारे रास्तिय स्यम स्यवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवाज जी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ प्रवु रामलला के भव्य दिव्य और नभ्य धामे बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई 500 वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांथ आज के इस चर्चिर प्रतिक्सित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलना है मन भावुक है भावविवोर है भावविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज सेत्यासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जनभूमी की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आँख हरस और संतोस के आँसू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन राघो राम लला हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दय में प्रसंता है गर्व है और संतोस के भाव हैं आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तों प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जनभू में संभवत्व विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्थली पर मंदिर निर्मान के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहुंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्धति से उपर उठकर के, रामकाज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वासुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा प्रफुलित है, इस बात से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोधी जी का हिरदै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई कि अभी गर्वग्रय में बैदिक विधी स्विधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं और लौकिक छवी है हमारे प्रभु की बिलकुल वेसे ही जैसे तुलसी दास जी ने कहा कि नवा कंज लोचन, कंज मुख कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वस सिल्पी जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है विचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच मुझे पूजय संतों और अपनी गुरु परंपरा का पूर्णे स्मरन हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुति दे चुकी है उनकी पावन इस मिर्तियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलके संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धु हुआ है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे हैं और उससे भी बड़भागी हैं वो जिन्होंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वह सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही चोटिल होती रही किन्तुराम का जीवन हमें संयम की सिक सा देता है और भारतिय समाज ने संयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दृड़ होता गया और आज देखिए पुरी दुनिया अयोध्या के वैभव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने को आतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभा उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी की रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्व्य और भव्य योध्या का साकसातकार कर रहा है आज जिस सुन्योची त्यम्तीब्र कति से योध्या पुरी का विकास ह पुरा है वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सकते और दूर द्रिस्ता के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले कल्पना से परे था कि योध्या में एयरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़कें होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियाश से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या, आयुस्मान अयोध्या, स्वच्छ अयोध्या, सक्सम अयोध्या, सुरम्य अयोध्या, सुगम्य अयोध्या, दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपे पुन्डधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विक आज के लग रहे हैं राम जी की पेड़ी नया घाट गुपतार घाट ब्रह्म कुंड भरत कुंड सूरज कुंड विभिन्न कुंडों के काया कल्प संग्रक्षण संचालन रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेंड परंपरा की कल्चर मैपिंग कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेंड वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षण तो होई रहा है भौश्यकी जरुपतों को देखते वे आधनिक पैमाने के अनसार सभी नगरिये सुपधाएं भी विक्सित हो रही है इस मोकसदाइनी नगरी को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों संतों प्रेटकों सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है यह उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन्द मेंगिकार किया गया है यह लोक और जन विश्वय विजय है भारत के गौरोव की प्रणरप्रतिष्द्धा है ऐटव्ल डिपट ऑचन और कि पैचान बन रहा है और स्रिर्ः लेडा की प्राणप्रतिश्था का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को संब्स्क कि एक अभिव्यक्ति सिद्ध कर रहा है सिराम जन्भुई मंदिर की अस्थापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुस्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिराम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिश्था राष्टि ये गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निस्चिंत रहिए प्रवराम की किर्पा से अब कोई अयोध्या की परकर्मा कोई बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतो यहां दिपोच्सो रामोच्सो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लला का विराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोषणा भी है राम राज्य बैठे तिरलो का हरसित भये गये सब सोका राम राज्य भेदभाव रहित समरत समाज का द्योतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भुमी मंदिर के स्वपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों अभियंताओं सिल्पियों और सिर्राम जन्भुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादी कारियों को हिर्दै से धन्यबाद पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एत्यासिक पूने घड़ी की बधाई आदरिय प्रधान मंत्री जी आदरिय सरसंग चालक जी माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महान भावों का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज के स्रामत्सों के उसर पर कोटी कोटी वधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाने को बिराम देता हूँ जैजै सीताराम